कई बार कुछ लड़कियों या फिर कुछ महिलाओं के जो पीरियड्स हैं वो उनकी डेट से लगभग 10 दिन पहले या फिर 10 दिन बाद आ जाते हैं, जो कि नॉर्मल बिल्कुल भी नहीं है। यह बहुत बड़ी बीमारी का संकेत होता है। नमस्कार दोस्तों, मैं खुशबू तोमर एक बार फिर से स्वागत करती हूं आपका प्रेगनेंसी से रिलेटेड एक और नई वीडियो में।
जहाँ पर जहाँ
आज के वीडियो में हम जानेंगे कि कुछ महिलाओं या फिर कुछ लड़कियों के जो पीरियड्स हैं वो उनकी डेट से 10 दिन पहले या 10 दिन बाद क्यों आते हैं, इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं और क्या ऐसा होना नॉर्मल है या फिर किसी बड़ी बीमारी का संकेत। इसीलिए फ्रेंड्स, अगर आप भी प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं और ऐसे टाइम पर आपके जो पीरियड्स हैं वो डेट बाय डेट नहीं आ रहे हैं, यानी कि कई बार डेट से पहले आ जाते हैं तो कई बार डेट के बाद आते हैं, तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है। इसीलिए फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखें और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, वैसे तो नॉर्मली हर महिला की जो पीरियड साइकिल होती है वो 28 से 30 दिन की होती है, यानी कि कई महिलाओं के 28 दिन पर पीरियड्स आ जाते हैं तो कई महिलाओं के 30 दिन पर। लेकिन कुछ महिलाएं ऐसी भी हैं जिनके पीरियड्स उनकी डेट से लगभग 10 दिन पहले या 10 दिन बाद भी आ जाते हैं, यानी कि 23वें दिन भी आ जाते हैं तो उधर 35वें दिन भी आ जाते हैं, जिसकी वजह से महिलाओं को और लड़कियों को काफी स्ट्रेस भी हो जाता है। उन्हें ऐसा लगता है कि कहीं ये उनके अंदर पनप रही कोई बड़ी बीमारी तो नहीं है। लेकिन फ्रेंड्स, एक्सपर्ट्स के अकॉर्डिंग ऐसा माना जाता है कि अगर किसी भी महिला के 23 से लेकर 35 दिन के बीच में जो पीरियड्स आते हैं तो ऐसी कंडीशन में इन पीरियड्स को इरेगुलर पीरियड्स माना जाता है।
जिसके
पीछे आपके कई सारे हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं, इसके पीछे कई सारे नॉर्मल कारण भी हो सकते हैं और कई बार बड़ी बीमारी का संकेत भी हो सकते हैं। इसका सबसे पहला कारण है बहुत ज्यादा स्ट्रेस लेना। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप वर्किंग वुमेन हैं या फिर हाउस वाइफ है और ऐसी कंडीशन में जब आप फैमिली प्लान कर रही हैं, यानी कि बच्चा प्लान कर रही हैं और इस टाइम आपको काम को लेकर या किसी बात को लेकर बहुत ज्यादा स्ट्रेस रह रहा है, तो ऐसी कंडीशन में आपकी बॉडी में एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का लेवल काफी कम हो जाता है, जिन्हें कि सेक्स हार्मोन के रूप में माना जाता है। अगर ये हार्मोन आपकी बॉडी में नहीं बनेंगे तो आप कंसीव नहीं कर पाओगे।
और जब
इन दोनों ही हार्मोन्स का लेवल आपकी बॉडी में बहुत कम हो जाता है तो ऐसी कंडीशन में आपके जो पीरियड्स हैं वो डेट पर नहीं आते हैं, यानी कि कई बार 23वें दिन आ जाते हैं तो कई बार 35वें दिन भी आते हैं। दूसरा कारण है कैफीन। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप बहुत ज़्यादा चाय, कॉफ़ी, सोडा या चॉकलेट्स का इस्तेमाल करती हैं, सेवन करती हैं, इसका सीधा असर आपकी बॉडी के हार्मोन्स पर पड़ता है, आपके हार्मोन्स इनबैलेंस हो जाते हैं।
तो इन
क्योंकि फ्रेंड्स, जब आप चाय, कॉफ़ी, सोडा या चॉकलेट्स का बहुत ज़्यादा सेवन करती हैं तो इससे आपकी बॉडी में एस्ट्रोजन हार्मोन का लेवल काफी बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपके जो पीरियड्स हैं वो टाइम से पहले ही आ जाते हैं, यानी कि आपकी डेट से पहले ही आ जाते हैं।
हैं।
तीसरा कारण है बेकार खान पान।
हैं।
जी हाँ फ्रेंड्स, कई बार आपका बहुत ज़्यादा फास्ट फ़ूड, जंक फ़ूड खाने से आपका वज़न काफ़ी बढ़ जाता है और आपके शरीर पर बहुत ज़्यादा चर्बी जमा हो जाती है, जिसकी वजह से भी आपके जो पीरियड्स हैं वो इरेगुलर हो जाती हैं। यानी कि कई बार डेट से पहले आ जाती है तो कई बार डेट के बाद में आती है। चौथा कारण है बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करना। जी हाँ फ्रेंड्स, प्रत्येक महिला के हर महीने पीरियड्स आते हैं, लेकिन जब आपके पीरियड्स आते हैं तो इसके दौरान आपके शरीर में बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, आपके शरीर में बहुत ज़्यादा पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है। और ऐसी कंडीशन में अगर आप बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज कर रहे हैं, आपने जिम ज्वाइन कर लिया है, आप जिम में जाकर एनर्जी बर्न कर रहे हैं, तो आपकी बॉडी में जितने पोषक तत्वों की ज़रूरत है उतने नहीं रह पाते हैं और बहुत ज़्यादा हैवी एक्सरसाइज करने की वजह से अचानक से आपका वज़न कम होने लग जाता है, जिसकी वजह से आपके जो हार्मोन्स है वो इनबैलेंस हो जाती है और ऐसी कंडीशन में आपके जो पीरियड्स हैं वो इरेगुलर हो जाती हैं। इसीलिए फ्रेंड्स, अगर आप जल्दी से कंसीव करना चाहते हैं तो इसके लिए कोशिश करें कि आप बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज ना करें, बहुत ज़्यादा वजन को कम ना करें, क्योंकि अगर आपकी बॉडी में पोषक तत्व नहीं होंगे, आपकी बॉडी कमजोर होगी, तो ऐसी कंडीशन में आप जल्दी कंसीव नहीं कर पाएंगे। पांचवा कारण है ओवरी में समस्या होना। जी हाँ फ्रेंड्स, कई बार कुछ महिलाओं को ये लड़की को पता ही नहीं होता है कि उनकी ओवरी में सिस्ट है और जब ये समस्या थोड़ी सी बढ़ जाती है, जब तक आपको पता चलता है तब तक आपके जो पीरियड्स हैं वो इरेगुलर होना शुरू हो जाते हैं। और जैसे ही आपकी बॉडी में हार्मोन्स इनबैलेंस होते हैं तो ऐसी कंडीशन में अचानक से आपके चेहरे पर बाल उगना शुरू हो जाते हैं, आपके चेहरे पर पिंपल्स आते हैं, झाई यानी कि पिगमेंटेशन शुरू हो जाती है और आपकी फिजिकल रिलेशन बनाने की इच्छा भी नहीं होती है। इसके साथ ही आप कंसीव भी नहीं कर पाते हो। तो ये सारे कारण होते हैं जब आपकी बॉडी में हार्मोन्स ठीक से नहीं बनते हैं। तो इसके साथ ही एक और कारण हो सकता है आपके पीरियड्स का इरेगुलर होने का, कि अगर आपको कोई बड़ी बीमारी है या किसी भी छोटी-मोटी बीमारी को लेकर आप हर दिन नई-नई पिल्स खाती हैं, यानी पेन किलर्स खा रही हैं, किसी भी तरह की पिल्स का सेवन कर रही हैं, तो ऐसी कंडीशन में भी आपके जो पीरियड्स हैं वो इरेगुलर हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप जल्दी कंसीव करना चाहती हैं तो आपको इन सारी बातों पर बहुत ही बारीकी से ध्यान देना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स इन पांच कारणों में से कोई भी एक समस्या आपके शरीर में हो रही है तो आप मां नहीं बन सकती हो, आप कंसीव नहीं कर पाओगी। इसीलिए फ्रेंड्स, अगर आपके भी पीरियड्स इरेगुलर हैं तो उनके पीछे ये पांच कारण भी हो सकते हैं जिन्हें आपको अनदेखा नहीं करना है और तुरंत ही अपने डॉक्टर से संपर्क करना है। अगर ये वीडियो देखने के बाद ये जानकारी आपको अपने लिए हेल्पफुल लगती है, यूजफुल लगती है, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में जरूर बताएं कि क्या आपके पीरियड्स भी इरेगुलर हैं। इसके साथ ही अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें और अपनी प्रेगनेंसी को अच्छे से एंजॉय करें। धन्यवाद।